स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे preranatvchannel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को डीएनआरएलएम से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे preranatvchannel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही डीएनआरएलएम में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंचसूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। आंगनबाड़ी केंद्रों पर मिलेगा स्वयं सहायता समूह द्वारा तैयार पौष्टाहार। इन प्लांटों में 1800 महिलाएं करेंगी काम। जैसा कि दीदी आप जानती हैं यह हर जिले में हो रहा है। गोरखपुर जिले के छह ब्लॉकों में पूरक पोषण आहार प्लांट तैयार किए जा रहे हैं। एक प्लांट का संचालन 300 स्वयं सहायता समूह की महिलाएं करेंगी। ऐसे में इन सभी प्लांटों में 1800 महिलाएं, जी हाँ 1800 स्वयं सहायता समूह की महिलाएं काम करेंगी। अब आंगनबाड़ी केंद्र पर धात्री माताओं और बच्चों को महिला स्वयं सहायता समूह द्वारा स्थानीय स्तर पर तैयार किया गया पोषक आहार मिलेगा। गोरखपुर जनपद के छह ब्लॉकों में पूरक पोषण आहार प्लांट स्थापित किए जा रहे हैं। इन पर बने पोषक आहार बाल विकास सेवा एवं पौष्टिक आहार आईसीडीएस विभाग के माध्यम से सभी ब्लॉकों में, ध्यान दें सभी ब्लॉकों में स्थित करीब चार हजार आंगनबाड़ी केंद्रों पर वितरित किए जाएंगे। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन एनआरएलएम के तहत जनपद के पाली, गगहा, पिपराइच, सरदार नगर, पिपरौली और गोला ब्लॉक में पूरक पोषक आहार प्लांट स्थापित किए जा रहे हैं। इन प्लांटों पर छह प्रकार के, जी हाँ दीदी, छह प्रकार के टेक होम राशन टीएचआर पोषाहार का उत्पादन किया जाएगा। एनआरएलएम के प्रोजेक्ट डायरेक्टर पीडी श्याम सिंह के मुताबिक एक प्लांट का संचालन 300 स्वयं सहायता समूह की महिलाएं करेंगी। प्लांट में महिलाओं की आर्थिक हिस्सेदारी तय करने के लिए प्रत्येक समूह ने तीस हजार रुपये का अंशदान किया है। जैसा कि आप सभी दीदी जानती हैं कि हर जिले में तीस हजार रुपये प्रति समूह लिए जा रहे हैं। प्रत्येक प्लांट की उत्पादन क्षमता पाँच मीट्रिक टन पोषाहार प्रतिदिन रखी गई है। इनमें टेक होम राशन यानी सूखा पोषाहार तैयार किया जाएगा। यहाँ से यह पोषाहार आईसीडीएस को आपूर्ति की जाएगी। आईसीडीएस इसे आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से धात्री माताओं और बच्चों को वितरित करेंगे। आप सभी दीदी को अवगत करा दें कि एफसीआई और बाजार से लेना होगा कच्चा माल। जी हाँ, एनआरएलएम के प्रोजेक्ट डायरेक्टर के अनुसार पूरक पोषण आहार प्लांट के लिए कच्चा माल एफसीआई और बाजार से लेना होगा। एफसीआई से गेहूँ खरीद की जाएगी, जबकि सोयाबीन, मूंग की दाल और आदि बाजार से खरीदे जाएँगे। स्थानीय स्तर पर ही पोषाहार उत्पादन से यहाँ के किसानों को भी लाभ मिलेगा। वह अपनी उपज बाजार में बेहतर दाम पर बेच सकेंगे। आपको बता दें दीदी, प्लांट से जुड़े जाएँगे सभी 20 ब्लॉक और हर जिले में अलग अलग। पीडी के अनुसार जनपद के छह ब्लॉकों में बनाए जा रहे हैं पूरक पोषण आहार की आपूर्ति पहले इन ब्लॉक के ही आंगनबाड़ी केंद्रों को की जाएगी। उत्पाद बढ़ाने पर इन प्लांट को जनपद के बाकी सभी ब्लॉकों, जी हाँ, चौदह ब्लॉकों से मैप जोड़कर वहां के आंगनबाड़ी केंद्रों पर भी आपूर्ति की जाएगी। 1800 स्वयं सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं को मिलेगा रोजगार। पीडी ने बताया कि छह ब्लॉकों में पूरक पोषण आहार प्लांट की स्थापना होने से इनसे जुड़े 1800 स्वयं सहायता समूह की 15,000 से आर्थिक, जी हाँ, 15,000 से अधिक महिलाओं को रोजगार मिलेगा और आर्थिक रूप से मजबूत होंगी। यह प्लांट हमेशा चलेगा। जी हाँ, इस बात का ध्यान दें, यह प्लांट हमेशा चलेगा, इसलिए इन महिलाओं के लिए काम और आमदनी का स्थायी अवसर भी मिलेगा। जल्द खुलेंगे पोषाहार के कारखाने, होंगे ये खास फायदे। जी हाँ, ये जानते हैं क्या होंगे आपके लिए खास फायदे। आंगनबाड़ी केंद्रों पर वितरित किए जाने वाला पोषाहार अब जिले में ही तैयार होगा। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के महिला समूहों ने इसके लिए पाँच कारखाने खोलने का निर्णय लिया है। साढ़े चार करोड़ की धनराशि इन कारखानों पर खर्च होगी। आंगनबाड़ी केंद्रों पर वितरित किए जाने वाला पोषाहार अब जिले में ही तैयार होगा, हर जिले में लगने वाला है।
राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के महिला समूहों ने इसके लिए पाँच कारखाने खोलने का निर्णय लिया है। साढ़े चार करोड़ की धनराशि इन कारखानों पर खर्च होगी। दो दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रयागराज से इन पाँचों प्लांट का शिलान्यास कर चुके हैं। अब जल्द ही इन पर काम शुरू हो जाएगा। एक कारखाने पर 90 लाख की लागत आएगी। आपको बता दें दीदी कि 1500 महिला समूहों ने संयुक्त रूप इनके संचालन की ज़िम्मेदारी संभाली है। तीस हज़ार प्रति समूह के हिसाब से धनराशि एकत्रित हुई है। इन सभी समूहों का कारखानों में शेयर होगा। आय भी आपस में बटेंगी। एनआरएलएम के उपायुक्त भालचंद्र त्रिपाठी ने बताया कि ज़िले में कुल तीन हज़ार उनतालीस आंगनबाड़ी केंद्र हैं। फ़िलहाल इन केंद्रों पर करीब साढ़े पाँच लाख नौनिहाल व गर्भवती महिलाएँ पंजीकृत हैं। बाल विकास एवं पोषाहार विभाग की तरफ़ से इन नौनिहाल व गर्भवती महिलाओं को स्वस्थ रखने के लिए, जी हाँ, स्वस्थ रखने के लिए हर महीने पोषाहार बांटा जाता है। अब तक निजी कंपनियों से इन पोषाहार की आपूर्ति होती थी। अब पिछले दिनों प्रदेश स्तर पर राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के महिला समूह के माध्यम से पोषाहार वितरण कराने का फैसला लिया गया था। निजी कंपनियाँ ज़िले में इसकी आपूर्ति कर देती थी, वहीं महिलाएँ समूह इन्हें केंद्रों तक पहुंचाती हैं। इसी कड़ी में अब शासन स्तर से पोषाहार तैयार करने की ज़िम्मेदारी भी महिला समूहों को दी जा रही है। हर ज़िले में इसके तहत कारखाने खोले जा रहे हैं। ज़िले में इसके लिए पाँच स्थानों का चयन हुआ है। आपको बता दें दीदी कि 90 लाख होंगे खर्च। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रयागराज से इनका प्लांट का शिलान्यास किया है। अब जल्द ही इन पर काम शुरू हो जाएगा। उन्होंने बताया कि पोषाहार तैयार करने के लिए ज़िले में कुछ पाँच कारखाने खोले जा रहे हैं। इनके लिए स्थानों का चयन हो चुका है। प्लांट के आसपास के, ध्यान दें कि प्लांट के आसपास के पंद्रह सौ समूहों ने इन कारखानों के संचालन का जिम्मा उठाया है। हर समूह ने तीस हजार रुपए का योगदान दिया है। ऐसे में करीब साढ़े चार करोड़ की धनराशि एकत्रित की गई है। नब्बे लाख रुपए एक कारखाने पर खर्च होंगे। तो चलिए दीदी, आज की वीडियो बस इतना ही। धन्यवाद। जय आजीविका।